आज का वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं फ्यूज और एमसीवी दोनों के बारे में और दोनों में डिफ्रेंस क्या है और किसको हमें यूज करना जरूरी है किसको नहीं यूज करना चाहिए और किसको यूज करने में हमें क्या फाइदा मिलता है उचले शुरू करते हैं म कि कि दोने देते हैं और इसके बाद भी एंचिवी ऑपते हों कि जो भी आज़कल का यूज चल्क्राइब में बाइब को बता दिया और इसके बार में ज़्यादा जानना चाहते हैं इसका सारे लिंक में आप देख लीचे ठीक है तो चलिए इन दोनों में डिफरेंस क्या है बता देता हो मैं दोनों का दोनों हमारा जो होता है और जो होता है और जो होता है और जो हम में आप अवर्लोड ट्रेक्शन के लिए यह ज्यादा कारगर होता है और जो हमारा फ्यूज का अंदर होता है सोजा के नहीं सब्सक्राइब होने का मतलब जब यह बहुत ज्यादा स्वास्त होता है मतलब यह हाइब करेंट फ्लो होता है उसी टाइम में यह फ्यूज क्या होना है 20 millisecond का अंदर ही यह फ्योज को ब्लो कर देता है मतलब ब्राउन कर देता है जिसी बज़े से हमारा सारी equipment बच जाता है ठीक है वही यह वहाँ पर क्या होता है ना जब हम आपने MCB होगा ओभी है MCB थोड़ा सा ज्यादा time लेता है फूची होता है जो होता है मिली से कंड तक हमारा डूध्य होता है ज्यादा हम यूज करते कि क्यों कि हमारे जब होता है और इसका ओप्राइट रहित Κow Quin होता है जल्दी ही आक्षन में आधाता है ठीक है उसका दुसरा पॉइंट यह होता है कि दुसरा पर जाता है वह बहुत ही कम सस्ते में मिल जाता है कम नतलों कोस्ट में लेकिन जो हमारा पर हमें हमारी को हशा कर ठाट है उसके जादा होगा तो हम था यह तक है तक है यह एक हमारों जाहाँ हुटा है इस्ली करते हैं उस से जादा होगा तो हम nc cog episode तो he就是 the तो यह जो छोट मोगा पर इसका घुशो पहता है तो हम दूबारेट करकाते हैं उसको रिप्लेस्मेंट करना पड़ता है यह चुल भी होता है उसको हम अपरेट करते हैं दुबारा यूज़ कर सकते हैं कि यूज होता है चार होता है जी हमारा जो फ्यूज होता है वो फ्यूज को हम एजे स्वीज के हिसाब से यूज नहीं कर बांते हैं स्वीज के हिसाब से यूज नहीं कर लेकिन जो हमारा एंसीव होता है इसको एजे स्वीज के हिसाब से हम यूज कर सकते हैं फ्यूज को अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो हमको फ्यूज को निकलना पड़ेगा लेकिन जोसे हम NCV को EJS यूज के हिसाब से भी हम यूज कर सकते हैं क्योंकि अगर सोचिए कि हमारा अगर कहाँ पर कोई 3-phase motor लगा हुआ है उसी जगह पर फ्यूज लगा हुआ है तो अगर हम फ्यूज को वहाँ पर निकालेंगे एक एक फ्यूज को निकलके इसको फ्यूज को आफ करने जाएंगे तो उसी वक्त क्या होगा ना तो एक फेजिंग तो double phasing हो जाएगा जिसी बज़य से double phasing में हमारा मोटर को जल जाएगा और उससे single phasing size double phasing होगे single phasing जो होता है उसमें हमारा क्या होता है ना motor जाल जाएका लेकिन हमारा जहां पर mc भे होता है mc को हम sg switch यूज़ कर सकते है और इसको direct बंद करने तो एक साथ ही तीनों फेज बंद हो जाएगा ठीक है इसके हमारा अगला होता है जो हमारा next point होता है next point यह होता है कि जो हमारा fuse होता है और fuse को हम जब भी replacement करेंगे अगर live line होगा तो वहाँ पर replacement करने हमारा safety के regarding में वह बहुत खत्रा हो सकता है उस जगा में fuse को हम निकालेंगे जब निकालेंगे तो fuse बोर्न हो जाएगे तो कोई problem है जब हम fuse लगाएंगे live line में तो अभी वहाँ पर flash होने का chance है उसी बचे से हम बहुत सारे safety equipment लाए का आपको rubber gloves हम जो high kv rating का rubber gloves को use करके हम वहाँ पर replacement करना पड़ेगा fuse को अपरेटिंग करेंगे operation का time में अगर उसे replace करेंगे लेकिन उसी जगा mcv का ये कोई इसका ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा क्योंकि हमारा जो mcv है वह एक चुली हमारा switching जैसा काम करता है अगर एक बार उसका safety के लिए क्रीप हो गया किसी भी safety के बज़े से तो ये को करना हम दूबारा इसको स्विश्क्रीव नर्माली ओन ही कर सकते हैं इसके लिए हमारा replacement का जरूरत नहीं पड़ेगा यह हुआ इसका पांसपा पाइंट है जो safety के लिए ठीक है इसके बाद यह आखरी पाइंट है और एक शठा पाइंट जो आखरी पाइंट है उसके बार म मतलब आप जो mcv हम यूज करेंगे वह mcv क्या होगा ना जब short circuit होगा तभी तीन सेकंड का अंदर 1000 amps का अगर 1000 amps का current अगर फ्रो होगा तीन सेकंड में तभी यह क्या होगा वह mcv एक्चुली शरी फ्यूज नहीं mcv इसको संभाल पाएगा ठीक है लेकिन जो यह rating होता है एंस्यूजिव के लिए ही होता है कहाँ पर 103 है कहाँ पर 53000 तक है यह decry vous reach और इसको यूज करें जो कि यह कि कितना भी हो सकता है यह था आज का फ्यूज और एमसी दोनों के बारे में जो डिफ्रेंस में आपको बता दिया अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक किजिए सेब किजिए और सब्सक्राइब जरूर कर जिए क्या कि यारे से आगे बहुत और सारे वीडियो आपको मिल प